तो आज हम ऐसे स्वतंत्र सेनानी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिन्होंने अपनी पूरी जान की बाजी लगा दी थी हमारे देश को आज़ाद करने में। सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अट्ठारह को उड़ीसा के कटक नामक एक क्षेत्र में हुआ था और उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा भी कटक में ही पूरी की थी। सुभाष चंद्र बोस कुल मिलकर चौदह भाई बहन थे। उनके पिता का नाम Janakinath Bose और माँ का नाम प्रभा देवी था। उनके सभी भाई बहनों में से वह सबसे ज़्यादा प्यार शरद बाबू से करते थे और शरद बाबू उनके भाई के साथ साथ एक दोस्त भी थे। सुभाष चंद्र बोस एक महान स्वतंत्र सेनानी थे। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। उन्होंने ही हमारे भारत को यह नारा दिया था। सुभाष चंद्र बोस को अंग्रेज़ों की गुलामी करना पसंद नहीं था, इसलिए उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए लड़ाई लड़ने लगे। उनका प्रेम विवाह एमिली नाम की एक लड़की के साथ हुआ। वह उनको तब मिली जब वह अपना इलाज कराने ऑस्ट्रिया गए थे। उन्होंने हिंदू रीति रिवाज से विवाह किया और एक पुत्री को भी जन्म दिया। 18 अगस्त 1945 को एक विमान दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। वह एक बहुत इंसान थे और आज हम उनके जयंती पे उनको नमन करते हैं।